सुप्रभात, नमस्कार, आदाब। आप सभी दर्शकों का अभिनंदन है, खैर मकदम है SATYAM NEWS WEB TV में। यूपी के BHADOHI जिले की फटाफट खबरों को लेकर हाजिर हूं मैं नसीर कुरैशी। आइए अब नजर डालते हैं सोमवार की अहम व बड़ी खबरों पर। BHADOHI जिले में पॉजिटिव मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। BHADOHI विधायक भतीजा सहित जिले में कुल 12 पॉजिटिव मरीज पाए गए हैं। अकेले चार संक्रमित मरीज गोपीगंज इलाके के अलग अलग क्षेत्रों में पाए गए हैं, जिससे गोपीगंज रहवासी काफी भयभीत हैं। अब जिले में कुल संक्रमितों की संख्या 246 हो गई है। 175 मरीज इस संक्रमण से जंग जीतकर घर जा चुके हैं। चौगुना गांव निवासी संक्रमित युवक लखनऊ में रहकर पढ़ाई करता था। वह अपने को BHADOHI भाजपा विधायक का भतीजा बताया है। आपको बता दें कि BHADOHI जनपद में संक्रमित मरीजों की संख्या अब बेकाबू हो रही है। आज जिले में जो भी मरीज मिले हैं उन स्थानों को हॉटस्पॉट घोषित कर सभी को भर्ती करा दिया गया है। बकरा ईद का त्यौहार नजदीक है, ऐसे में बकरा खरीदने वाले व बकरा व्यापारी बाजार से नदारत हैं। बकरा ईद के लगभग एक माह से पहले ही उत्तर प्रदेश के कई जनपदों से बकरा व्यापारी उत्तर प्रदेश के BHADOHI जिले में आ जाते थे। जिले के घोसिया सहित BHADOHI शहर के अंबर नीम पर बकरा मंडी सस्ती थी, लेकिन इस बार बकरा मंडी पूरी तरह सुनसान है। बकरा व्यापारी के साथ ही साथ खरीदार भी बाजार से नदारत हैं। एक माह पहले से ही बकरे की खरीदारी शुरू हो जाती थी। बकरा कारोबारी मुस्लिम बस्तियों में घूम घूम कर बकरे को बेचते थे। BHADOHI जिले में लाखों बकरे बिक जाते थे, लेकिन इस वैश्विक महामारी के चलते बकरा ईद भी फीकी नजर आ रही है। साथ ही सप्ताह में दो दिन शनिवार व रविवार को बाजार बंदी का आदेश है। इससे भी बाहर से आने वाले व्यापारी नहीं आ पा रहे हैं। अगर देहात गांव गिराव से कुछ ग्रामीण बकरे लेकर आ भी रहे हैं तो दाम सुनते ही ग्राहकों के कान खड़े हो जा रहे हैं। गांव के पोखरे पर जल चढ़ाने गई महिलाओं के साथ गांव के ही कुछ अराजक तत्वों द्वारा फप्तिया कसने को लेकर विवाद हो गया। विवाद के बाद जमकर मारपीट हुई है। एक महिला सहित कुल तीन लोग घायल हुए हैं। मामला गोपीगंज इलाके के जगापुर पड़ान गांव का है। बताया जाता है कि राजेश कुमार पांडे की माता का पाँच दिन पूर्व निधन हो गया था। परिवार की ही महिलाएं गांव के ही पोखरे पर हिंदू रीत रिवाज के अनुसार जल चढ़ाने गई थी, जहां मौजूद अराजक तत्व महिलाओं पर फप्तियां कसने लगे। महिलाओं ने विरोध किया तो गाली गलौज करने लगे। परिवार के पुरुष सदस्यों को जब जानकारी हुई तो वह शिकायत लेकर पहुंचे।
इसी बीच दोनों पक्षों में जमकर मारपीट हो गई। इस मारपीट में राजेश कुमार, तेजा पांडे व अनीता पांडे को चोटें आई हैं। वैश्विक महामारी व लॉकडाउन के दौरान घर आए प्रवासी अब प्रदेश लौटने लगे हैं। लगभग दो माह तक अपने गांव गिरांव, शहर, नगर, कस्बों में रहने वाले परदेसी मायूस होकर अब अपने गृह जनपदों से काम के लिए प्रदेश लौटते दिखाई दे रहे हैं। ऐसा ही कुछ नज़ारा BHADOHI जिले के रेलवे स्टेशन पर देखने को मिल रहा है। भदोही रेलवे स्टेशन पर मुंबई जाने वाली कामायनी एक्सप्रेस ट्रेन पर परदेसियों की भीड़ देखी जा रही है। यह नज़ारा है भदोही रेलवे स्टेशन का। कामायनी एक्सप्रेस ट्रेन के समय परदेसी ट्रेन पकड़ने की तैयारी कर रहे हैं। स्टेशन पर थर्मल स्क्रीनिंग की जा रही है। इस तरह का नज़ारा प्रतिदिन स्टेशन पर देखने को मिल रहा है। गली से गुजरे विद्युत तार को हटाने को लेकर भदोही जिले के गोपीगंज इलाके के खड़हट्टी मुहाल कोईरान गली में दो पक्षों में मारपीट हुई है। जमकर हुई मारपीट में दोनों पक्षों से 11 लोग घायल हुए हैं, जिसमें एक पक्ष से नानक प्रजापति सहित कुल चार लोग घायल हुए हैं, जबकि दूसरे पक्ष से त्रिवेणी कुमार सहित सात लोगों को चोटें आई हैं। सभी का उपचार सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र गोपीगंज में कराया गया। पुलिस ने दोनों पक्षों के ऊपर शांति भंग के तहत कार्रवाई की है। भूत प्रेत का आरोप लगाते हुए पड़ोसियों ने एक मजदूर गरीब परिवार के घर में घुसकर महिलाओं को जहां मारा पीटा है, वहीं नाली को पाट दिया गया है। मामला भदोही जिले के शहर कोतवाली क्षेत्र के रसपुरा पुलिस चौकी अंतर्गत मूसी लाटपुर जईकपुरा गांव का है, जहां पीड़ित नवाब चंद्र राय ने कोतवाली में तहरीर देते हुए कहा कि वह मेहनत मजदूरी के लिए बाहर रहता है, लेकिन पड़ोसी अक्सर महिलाओं को भद्दी भद्दी गाली देने के साथ मारते पीटते रहते हैं। रविवार को भी पड़ोसियों ने घर में घुसकर महिलाओं को मारा पीटा। पड़ोसियों से पूरा परिवार दहशत व खौफ में है। उधर इस मामले में भदोही पुलिस ने दोनों पक्षों से कुल आठ लोगों को शांति भंग में चालान किया है, जिसमें अजय, सचिन, भरत लाल, अनिल कुमार, मनोज कुमार, विजय, शुभम व नवाब राय शामिल हैं। भदोही वाराणसी मार्ग स्थित चौरी थाना अंतर्गत बरदहा गांव के पास बाइक और साइकिल में हुई जबरदस्त टक्कर में वाराणसी के सिगरा निवासी बैंक कर्मी सौरभ कुमार 30 वर्षीय व्यक्ति घायल हो गया है। घायल बैंक कर्मी भदोही के एक बैंक में काम करता है। चौरी थाना क्षेत्र के दत्तीपुर गांव निवासी साइकिल सवार प्रमोद को भी चोटें आई हैं। इस हादसे में दोनों गंभीर रूप से घायल हुए हैं। आसपास के लोगों ने मौके पर पहुंचकर घायलों को अस्पताल पहुंचाया है।
भदोही जिले के ऊंच थाना क्षेत्र के सारीपुर गांव में हैंडपंप से निकलने वाले जमे पानी को लेकर दो पक्षों में जमकर मारपीट हुई है। एक पक्ष ने फावड़ा से मारकर एक व्यक्ति को गंभीर रूप से घायल कर दिया है। गंभीर रूप से घायल व्यक्ति को वाराणसी के लिए रेफर कर दिया गया है। बताया जाता है कि गांव के ही संतोष व अनिल पांडे के बीच हैंडपंप से निकलने वाले पानी की निकासी को लेकर यह विवाद हुआ है। इस मारपीट में संतोष पांडे नामक व्यक्ति के सिर पर फावड़े से प्रहार किया गया है, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हुआ है। इसी तरह इस मारपीट में पांच अन्य लोगों को भी चोटें आई हैं। फावड़े से घायल संतोष पांडे नामक व्यक्ति कोमा में बताया गया है, साथ ही हालत नाजुक बताई गई है। स्वच्छ भारत अभियान के तहत शहर नगर को स्वच्छ रखने का लगातार सरकार निर्देश दे रही है। दूसरी ओर इस वैश्विक महामारी को लेकर भी साफ सफाई, सैनिटाइज व दवाओं के छिड़काव को लेकर सरकार मुस्तैदी के साथ जिला प्रशासन को निर्देश दे रखा है। बावजूद भदोही जिले का नगर पंचायत खमरिया शासन प्रशासन के इस निर्देशों को मुंह चिढ़ा रहा है। नगर पंचायत खमरिया के जिम्मेदारों की लापरवाही के चलते समूचे इलाके में जगह जगह पड़े कूड़े के ढेर गंदगी और बदबू फैला रहे हैं। साथ ही फॉगिंग न कराए जाने की वजह से इलाके में मच्छरों का प्रकोप काफी बढ़ गया है। भीषण गंदगी व बढ़े हुए मच्छरों के प्रकोप से नगर पंचायत खमरिया वासी भयभीत हैं। जिला अधिकारी का ध्यान आकृष्ट कराते हुए क्षेत्रवासियों ने सफाई व्यवस्था सहित फॉगिंग कराए जाने की मांग की है। पंखे में उतरे करंट की चपेट में आने से एक युवक की जहां मौत हो गई, जबकि उसका भाई मामूली रूप से घायल हो गया है। मामला भदोही शहर कोतवाली इलाके के मर्याद पट्टी नई बस्ती मोहल्ले का है। मोहल्ले के उस्मान मंसूरी का 25 वर्षीय पुत्र इबरार मंसूरी टेबल फैन को चालू करने के लिए जैसे ही प्लग बोर्ड में लगाया, तभी वह पंखे में उतरे करंट की चपेट में आ गया। जद में आए भाई को छुड़ाने के लिए उसका भाई भी मामूली रूप से घायल हो गया। गंभीर रूप से घायल हुए इबरार मंसूरी को लेकर लोग अस्पताल पहुंचे, जहां चिकित्सकों ने मृत घोषित कर दिया। इस हादसे से परिजनों में कोहराम मच गया, साथ ही मोहल्लेवासी भी गमगीन नजर आए हैं। भदोही नगर पालिका परिषद अंतर्गत मर्याद पट्टी स्थित मोहल्ला हुल्लासपुर के लोग बदबूदार पानी पीने को मजबूर हैं। लगभग 200 घरों तक हो रहे गंदे पानी की सप्लाई से मोहल्लेवासी काफी परेशान हैं।
मोहल्ले के ऋषभ, विकास, नंदू शर्मा, अवधेश, सुनील, सुजीत, हिमांशु का कहना है कि गंदे व बदबूदार पानी को लेकर कई बार स्थानीय सभासद से लेकर नगर पालिका परिषद भदोही से शिकायत की गई, लेकिन आज भी समस्या जस की तस बनी हुई है। गंदे पानी की सप्लाई को लेकर मोहल्ले वासी काफी भयभीत हैं। मोहल्ले वासियों को डर है कि इस गंदे पानी को पीने से कहीं बीमारी न फैल जाए। BHADOHI जिले के औराई विकास खंड के ग्राम सभा भैतपुर गांव में तैंतीस हजार हाई वोल्ट का लगा विद्युत पोल जंग खाकर पूरी तरह जर्जर हो चुका है। यह विद्युत पोल अगर गिरा तो हादसे का अंदाजा लगाया जा सकता है। राजेंद्र यादव, सुभाष यादव, धर्मेंद्र यादव ने बताया कि विद्युत पोल पूरी तरह जर्जर हो चुका है, जो कभी भी धाराशाही हो सकता है। अगर यह विद्युत पोल गिरा तो जान माल का भारी नुकसान हो सकता है, लेकिन विद्युत विभाग के जिम्मेदार अधिकारी पूरी तरह लापरवाह बने बैठे हैं। गांववासियों ने विद्युत विभाग के आला अफसरों का ध्यान इस ओर आकृष्ट कराते हुए जर्जर विद्युत पोल को बदलवाए जाने की मांग की है। पिछले दिनों तेज बारिश के दौरान भदोही विकास खंड के नेवादा कला गांव में अनिल कुमार गौतम नामक व्यक्ति का कच्चा मकान धाराशाही हो गया था। तभी से यह परिवार खुले आसमान के नीचे बारिश में भीगकर रहने को मजबूर है। गिरे हुए मकान के कुछ हिस्से में पन्नी डालकर रसोई बनाए हुए है, इसी के नीचे वह अपनी जिंदगी काट रहा है। जबकि आवास को लेकर ग्राम प्रधान सहित जिम्मेदारों का चक्कर लगाते लगाते यह गरीब थक हार चुका है, लेकिन हर चौखट से सिर्फ इसे निराशा ही हाथ लगी है। यह गरीब अब अपने भाग्य व व्यवस्था को ही कोस रहा है। भदोही जिले का सुरियावा कलिंजरा मार्ग पर सफर करना जंग जीतने के बराबर है। सड़क पर जगह जगह हुए गड्ढे को पार करने के लिए लोगों के पसीने छूट जाते हैं, जबकि यह मार्ग वहीदा, कलिंजरा, मलेथू, गोपीगंज व पड़ोसी जनपद प्रयागराज को जोड़ता है। पिछले वर्ष इस मार्ग पर कुछ हिस्से का निर्माण कराया गया था, लेकिन 100 मीटर तक मार्ग का निर्माण नहीं कराया गया था, जो अब यह मार्ग पूरी तरह गड्ढों में तब्दील हो चुका है, जिस पर चलना जंग जीतने के बराबर है। पेड़ लगाओ जीवन बचाओ, पेड़ ही जीवन है, एक वृक्ष सौ पुत्र समान, ऐसा ही कुछ नारा देते हुए भदोही जिले के ज्ञानपुर के राम का पूरा गांव में युवाओं ने ग्राम सभा की जमीन पर वृक्षारोपण कर पर्यावरण स्वच्छता का संकल्प लिया। गांव के ही रजनीश पांडे, सत्यम, आनंद, गोलू व विक्की जैसे युवाओं ने गांव में वृक्षारोपण कर कहा कि जहां हरियाली वहीं खुशहाली।
भदोही जिले के राष्ट्रीय राजमार्ग घुसिया के समीप चल रहे निर्माण कार्य का जिलाधिकारी राजेंद्र प्रसाद ने निरीक्षण किया, जहां भारी खामियां मिलने पर एनएचएआई के अधिकारियों को जमकर फटकार लगाई है। वहीं चेताया है कि आधी अधूरी सड़क निर्माण को समय से पूरा नहीं कराया तो कार्रवाई के लिए मंत्रालय को रिपोर्ट भेजी जाएगी। बता दें कि लगभग एक वर्ष पूर्व सिक्स लेन निर्माण के तहत सर्विस लेन और नाला के लिए गड्ढे की खुदाई कराई गई है, लेकिन कार्यदायी संस्था की लापरवाही व उदासीनता के चलते निर्माण नहीं कराया जा रहा है। निर्माण कार्य को लेकर घुसिया स्टेट बैंक से सेउर समेत कई गांव को जाने वाली सड़कों को कई महीने से बंद कर दिया गया है। लगातार कार्यदायी संस्था के लापरवाही की शिकायत डीएम को मिल रही थी, जहां रविवार को जिलाधिकारी ने निरीक्षण किया और जल्द काम पूरा करवाए जाने का निर्देश दिया है। भदोही जनपद की खबरों के लिए SATYAM NEWS WEB TV को सब्सक्राइब करें और साथ ही अपने आसपास की खबरों को नीचे दिए गए नंबरों पर अवश्य बताएं। अब नसीर कुरैशी को दीजिए इजाज़त। नमस्कार, आदाब।